आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। जरा सोचिए, क्या हम शतांश और हजारवें स्थान तक की संख्याओं को संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। हाँ, हम जरूर कर सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए, इस संख्या रेखा पर शून्य से दस तक संख्याएं व्यक्त की हैं। अगर हम संख्या रेखा को बड़ा करते हैं तो हम शून्य से एक तक का अंतर दस बराबर भागों में विभाजित कर सकते हैं। इसके साथ हम शून्य दशमलव एक, शून्य दशमलव दो, शून्य दशमलव तीन इत्यादि संख्याएं व्यक्त कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम संख्या रेखा को और बड़ा करते हैं तो हम शून्य और शून्य दशमलव एक के अंतर के भी दस भाग बना सकते हैं। इस तरह से हम शून्य से एक तक के अंतर के कुल सौ भाग बना सकते हैं। इनके उपयोग से अब हम शून्य दशमलव शून्य एक, शून्य दशमलव शून्य दो, शून्य दशमलव शून्य तीन जैसी शतांश स्थान तक की संख्याओं को व्यक्त कर सकते हैं। इसी प्रकार हम संख्या रेखा को और बढ़ाकर शून्य से शून्य दशमलव शून्य एक तक के अंतर को भी दस भागों में विभाजित कर सकते हैं। यह हर एक भाग हजारवां भाग होगा, यानी कि अब हम शून्य दशमलव शून्य शून्य एक, शून्य दशमलव शून्य शून्य दो, शून्य दशमलव शून्य शून्य तीन जैसी हजारवें स्थान तक की संख्याओं को भी व्यक्त कर सकते हैं। इस प्रकार आज हमने सीखा दशमलव संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। अगले वीडियो में हम इससे संबंधित कुछ उदाहरण देखेंगे।